Welcome back to Canvas Classes. चलिए जल्दी से atomic structure को रिवाइज करते हैं in the most beautiful manner. देखिए, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट के बाद जे जे थॉम्सन ने अपना थॉम्सन प्लम पुडिंग मॉडल दिया। अब कैथोड रे ट्यूब के बारे में आपको पता है ना कि एक डिस्चार्ज ट्यूब, एक ग्लास ट्यूब होती है जिसमें दो इलेक्ट्रोड रखे होते हैं और high voltage and low pressure की कंडीशन पे उसके अंदर गैस में डिस्चार्ज होता है, जिससे कैथोड रेज जनरेट होती है और cathode rays are fast moving electrons और उनका जो ई बाय एम रेशियो है, charge upon mass ratio, that is constant. तो जे जे थॉम्सन ने चार्ज मेजर नहीं किया था, मास भी मेजर नहीं किया था, उन्होंने चार्ज अपॉन मास की वैल्यू मेजर की थी। ठीक है, तो थॉम्सन के प्लम पुडिंग मॉडल में क्या कहा था उन्होंने कि एटम एक, अ, पॉजिटिवली चार्ज स्फीयर है जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स एम्बेडेड है, जैसे कि चोको कुकीज़ के बीच में चॉकलेट चिप्स बीच में एम्बेडेड होते हैं। ठीक है, अब ये मॉडल वैसे तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को एक्सप्लेन कर रहा था कि net positive charge is equal to net negative charge, but इसमें दिक्कत क्या होगी कि भैया स्टैटिक मॉडल था, मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बारे में, उनकी एनर्जीज के बारे में, इस पूरे सिस्टम की स्टेबिलिटी के बारे में बात नहीं करता, इसलिए फेल हो गया। अब सेकंड आया Rutherford's plum, uh, sorry, Rutherford's atomic model या Rutherford's nuclear model of atom. Rutherford ने फास्ट मूविंग अल्फा पार्टिकल्स को बम्बार्ड करवाया गोल्ड फॉइल के ऊपर। अब गोल्ड फॉइल पे जब वो बम्बार्ड करवाए तो उन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि ऑलमोस्ट सारे के सारे सीधे निकल जाएँगे, या अगर डिफ्लेक्शन मिलेगी तो सबको बराबर मिलेगी। ठीक है, अगर हम डिफ्लेक्ट, अ, करेंगे ये पार्टिकल तो बराबर एंगल से डिफ्लेक्ट करेंगे सारे के सारे। पर हुआ क्या, मेजॉरिटी ऑफ पार्टिकल सीधे निकल गए और जिनको डिफ्लेक्शन मिली उनको बहुत बड़े एंगल से मिली, जितना उन्होंने उम्मीद की नहीं थी। उन्होंने सोचा था कि मुश्किल से एक या दो डिग्री की डिफ्लेक्शन मिलेगी और यहाँ डिफ्लेक्शन कभी-कभी तो 180 डिग्री तक की आ गई। तो जिससे ये आइडिया लगा कि यार मेजॉरिटी ऑफ पार्टिकल सीधे निकल गए, उनको कुछ नहीं हुआ, और जिनको हुआ उनको बहुत ज़्यादा रिपल्शन मिली। तो पॉजिटिव चार्ज पूरे एटम पे फैला हुआ नहीं हो सकता, वो बहुत छोटे से स्पेस में कंसंट्रेटेड होगा, जिससे आया कॉन्सेप्ट ऑफ न्यूक्लियस। तो उन्होंने न्यूक्लियस का कॉन्सेप्ट दिया। अब उन्होंने बोला कि एटम का रेडियस न्यूक्लियस से ten raise to power five times बड़ा होता है, तो volume ten raise to power fifteen times हो जाएगी। और न्यूक्लियस क्योंकि इलेक्ट्रॉन को ट्रैक करेगा तो इलेक्ट्रॉन उसके चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, तो ये जो इनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ये एज ए सेंट्रीपिटल फोर्स काम कर रही है। बट इसके भी कुछ ड्रॉबैक्स रहे। ड्रॉबैक क्या रहे भाई, सबसे पहले ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि अगर एक चार्ज पार्टिकल इस तरह से चक्कर लगा रहा है, है ना, गोल गोल, तो वो एक एक्सेलरेटेड मोशन में है और एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल को एनर्जी लूज करनी चाहिए और एक स्पाइरल पाथ फॉलो करते हुए उसको न्यूक्लियस में गिर जाना चाहिए, पर ऐसा वो नहीं कर रहा है। ऐसा वो क्यों नहीं कर रहा है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए। सेकंड, स्टेबिलिटी ऑफ सिस्टम के बारे में बात नहीं कर पाए। एनर्जीज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या रहेंगी, उनकी वेलोसिटीज क्या रहेंगी, किस डिस्टेंस के ऊपर वो चक्कर लगा रहे हैं, उसके बारे में बात नहीं किया उन्होंने। ठीक है, देन लाइन स्पेक्ट्रा को एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि हाइड्रोजन का जो स्पेक्ट्रा है उसमें वो लाइंस क्यों आ रही है, वो क्या इंडिकेट कर रही हैं, राइट। तो these are the main drawbacks of the Rutherford's model. Then कौन सी डेवलपमेंट थी जिन्होंने बोहर मॉडल को डेवलप करने में हेल्प की? पहला था dual nature of electromagnetic radiation. देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को नॉर्मली हम वेव मानते हैं, क्लासिकल मैकेनिक्स की, क्लासिकल फिजिक्स की बात करें तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को वेव्स मान के चलता है, ठीक है। पर इस वेव नेचर के बेसिस पे काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन एक्सप्लेन नहीं हो पा रही थी। जैसे ब्लैक बॉडी रेडिएशन क्या है, क्यों है, वो क्लासिकल मैकेनिक्स एक्सप्लेन नहीं कर पाई या क्लासिकल फिजिक्स एक्सप्लेन नहीं कर पाई। और फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट को भी वेव नेचर एक्सप्लेन नहीं कर पाया। Then, uh, variation of heat capacity of solids as a function of temperature को भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया, राइट। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जहाँ पर लगा कि यार वेव थ्योरी फेल हो रही है, तो हमें एक नई थ्योरी चाहिए। तो वहाँ से नई थ्योरी जो आई, पहली बात that is dual nature of electromagnetic radiation, that is Planck's quantum theory. तो प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी ने क्या कहा? प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी ने ये कहा कि भैया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है ये सिर्फ वेव नहीं है, ये पार्टिकल्स की तरफ बिहेव करेंगे, ये छोटे-छोटे फास्ट मूविंग पार्टिकल्स हैं, इनको फोटॉन कहा गया। तो ये fast moving particles of energy हैं जो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करते हैं, these are photons. और हर फोटॉन के पास एक डेफिनेट अमाउंट ऑफ एनर्जी है। रेड लाइट का फोटॉन के पास डिफरेंट एनर्जी होगी, ग्रीन के पास डिफरेंट होगी, वायलेट के पास डिफरेंट होगी। तो energy of single photon is equal to H nu, right. Nu is the frequency, H is the Planck's constant. तो वहाँ से उन्होंने बोला कि भैया वेव के पास पार्टिकल नेचर भी है, ठीक है। तो dual nature of electromagnetic radiation आ गया। एंड अब क्योंकि कोई भी एटम अगर फोटोन एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, तो स्पेसिफिक फोटोन ही एब्जॉर्ब करेगा, आधा, डेढ़, ढाई एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, एक करेगा, दो करेगा, तीन करेगा, चार करेगा, राइट। तो इंटीग्रल मल्टीपल में ही एनर्जी एब्जॉर्ब होगी और इंटीग्रल मल्टीपल में ही एनर्जी एमिट भी की जाएगी। मतलब अगर फोटोन छोड़ रहा है तो तुम बोलोगे सर ढाई फोटोन छोड़ रहा है, ऐसा नहीं होगा, दो फोटोन, तीन फोटोन, चार फोटोन, इस तरह से वो एनर्जी एमिट करेगा। तो मतलब energy is quantized, only certain fixed values of energy can be absorbed and certain fixed value of energy can be emitted, ठीक है। देन अब आइंस्टाइन ने फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन किया, ठीक है। आइंस्टाइन ने 1905 में फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन किया using this concept, Planck's quantum theory का जो कॉन्सेप्ट था कि क्वांटाइज एनर्जी, उसके बेसिस पर उन्होंने एक्सप्लेन किया। अब देखिए फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट में क्या होता है, एक फोटो सेंसिटिव मेटल के ऊपर लाइट गिरती है ऑफ सफिशिएंट एनर्जी, ऐसे नहीं कि कोई भी light, light of sufficient energy गिरेगी और मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। इन निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स को फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहा गया और इनके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी भी होगी। मान लीजिए मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन निकालने की जो मिनिमम एनर्जी रिक्वायरमेंट है उसको कहा गया वर्क फंक्शन, और ये है मान लीजिए 15। तो अगर इंसिडेंट लाइट जो है उसके फोटोन के पास एनर्जी है 15, तो 15 चाहिए थे, 15 की एनर्जी आ रही थी, 15 की एनर्जी हमें चाहिए थी, तो पूरा खर्च होगी, बचा कुछ नहीं, तो काइनेटिक एनर्जी जीरो है। अब अगर इंसिडेंट जो फोटोन था उसकी एनर्जी 20 है, तो 15 उसमें से कंज्यूम हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए 5 बच जाएगी, वो उसकी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होगी। तो इसीलिए H nu that is incident energy is equal to H nu naught that is the work function plus kinetic energy max.
ठीक है, तो ये इक्वेशन थी आपके पास फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट की। तो बेटे यहाँ पर अगर हम काइनेटिक एनर्जी का फ्रीक्वेंसी के साथ वेरिएशन देखें तो काइनेटिक एनर्जी फ्रीक्वेंसी के साथ बढ़ती है। फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, पर इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो काइनेटिक एनर्जी को कुछ नहीं होगा। क्यों? इंटेंसिटी का मतलब क्या है, जहाँ पहले एक फोटोन गिर रहा था अब वहाँ पे दो गिर रहे हैं, तीन गिर रहे हैं, चार गिर रहे हैं। तो मतलब जहाँ पहले एक इलेक्ट्रॉन निकल रहा था वहाँ दो निकलेंगे, तीन निकलेंगे, चार निकलेंगे। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे। अब सिस्टम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे सर्किट में तो करंट बढ़ेगा। तो इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो करंट बढ़ेगा, पर काइनेटिक एनर्जी सेम रहेगी। इसलिए kinetic energy is independent of intensity but directly proportional to the frequency of incident radiation. Then next बात करते हैं स्पेक्ट्रा। स्पेक्ट्रा जब आप देखिए व्हाइट लाइट को प्रिज्म से पास करते हैं वो सारे कलर्स में ब्रेक करता है, और प्रिज्म के बाद जो आपको वो रेनबो मिलता है उसमें कोई कलर मिसिंग नहीं होता, है ना, यूनिफॉर्मली कॉन्टिन्यूटी में सारे सारे आपको कलर्स मिलते हैं। That is called a continuous spectra. अगर उसे मान लीजिए बीच में कुछ कलर्स मिसिंग हो, कुछ ब्लैक लाइंस हो, तो उसको कहेंगे हम ये एक स्पेक्ट्रा है। अब लाइन स्पेक्ट्रा है या एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा है या एमिशन स्पेक्ट्रा है, उसके बारे में बात करते हैं। देखिए जब भी कोई एटम है, व्हाइट लाइट आ रही है, उसमें सारी वे रेडिएशंस हैं, सारी वेवलेंथ है, है ना। अब एक एटम है, अब उसके थ्रू जब वो ये पास की, या not, not just one atom, मतलब मान लीजिए गैस है, ठीक है, अब गैस के थ्रू रेडिएशन पास कर रही है, तो गैस के एटम्स ने कुछ रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लिया, तो आगे जो रेडिएशन निकलेगी उसमें से कुछ रेडिएशन मिसिंग होंगी, क्योंकि जो एब्जॉर्ब हो चुकी है वो तो मिसिंग होंगी। तो आगे जो आपको स्पेक्ट्रम मिलेगा उसमें वो सारे कलर्स नहीं मिलेंगे, कुछ कलर्स बीच में मिसिंग होंगे, वो जो मिसिंग होंगे वहाँ पे ब्लैक लाइंस होंगी, ठीक है। तो कॉन्टिन्यूस स्पेक्ट्रम में बीच बीच में कुछ ब्लैक लाइंस होंगी, इसको कहेंगे एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा, क्योंकि उस टोटल वेवलेंथ में से कुछ वेवलेंथ एब्जॉर्ब हो गई, तो बाकी की जो बची उनका जो स्पेक्ट्रा आया उसको बोला एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा। अब वो गैस के पार्टिकल जब एक्साइट हो गए, क्योंकि रेडिएशन एब्जॉर्ब करेंगे, हायर एनर्जी में जाएँगे, अब हायर एनर्जी में तो हमेशा तो रह नहीं सकते, वापस नीचे आना पड़ेगा। तो जब वो हायर एनर्जी से लोअर एनर्जी में आते हैं तो वो उसी रेडिएशन को एमिट भी करते हैं, जिसको एब्जॉर्ब किया तो उसी को एमिट करेंगे। जब वो रेडिएशन एमिट होगी तो अब वही जो मिसिंग लाइन्स थी पहले वाले में, अब वो ही लाइन्स आपको मिलेंगी, बाकी कुछ नहीं मिलेगा। तो पहले वाले में जो ब्लैक लाइन्स थी, अब यहाँ पर वही लाइन्स कलर्ड होंगी, बाकी टोटल ब्लैक होगा। That is called emission spectra. जब कोई भी एक्साइटेड स्टेट से लोअर स्टेट में आता है तो वो रेडिएशन एमिट करता है, उससे जो स्पेक्ट्रम बनता है उसको बोलते हैं एमिशन स्पेक्ट्रा, राइट। तो दोनों स्पेक्ट्रा एक दूसरे के नेगेटिव होते हैं। दिस पार्ट इज क्लियर, ठीक है, ये क्लियर हो गया। चलिए स्पेक्ट्रा की बात करते हैं। बोहर एटॉमिक मॉडल। बोहर ने कहा कि रदरफोर्ड के मॉडल में इलेक्ट्रॉन चारों तरफ चक्कर लगा रहा था न्यूक्लियस के, दैट इज सही है, पर वो एनर्जी लूज नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि वो फिक्स एनर्जी ऑर्बिट्स में चक्कर लगा रहा है। हर ऑर्बिट की एनर्जी फिक्स है ना, उसको आप बढ़ा सकते ना घटा सकते। हाँ, तो जब एक इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है, उसकी एनर्जी फिक्स है, उसकी वेलोसिटी भी फिक्स है, उसका रेडियस भी फिक्स है। हाँ, अगर उसको एनर्जी अपनी चेंज करनी है, ठीक है, तो हायर एनर्जी में जाना है तो उसको उससे हायर ऑर्बिट में जाना पड़ेगा, लोअर एनर्जी में जाना है तो उसको लोअर ऑर्बिट में जाना पड़ेगा। तो जब भी वो किसी एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में जाता है तो या तो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा हायर में जाने के लिए, या एनर्जी लूज करेगा लोअर में आने के लिए। तो उन्होंने ऑर्बिट का कॉन्सेप्ट दिया और उन्होंने ये कहा कि यहाँ पर जो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम है M V R, that must be N times H upon two pi, मतलब ये क्वांटाइज होगा। तो एंगुलर मोमेंटम की कुछ फिक्स वैल्यू ही पॉसिबल हो सकती हैं। ये क्यों है ऐसा वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए, कोई इसके लिए जस्टिफिकेशन नहीं दे पाए, पर उन्होंने कहा कि भैया ये फॉर्मूला अगर वैलिड नहीं हुआ तो मेरा मॉडल काम नहीं करेगा। तो इस फॉर्मूले का वैलिड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, ठीक है। तो दिस पार्ट इज क्लियर। अब इस एक्सप्लेनेशन के थ्रू बोहर ने लाइन स्पेक्ट्रा को एक्सप्लेन तो कर दिया कि लाइंस क्यों आ रही हैं स्पेक्ट्रा में, क्यों? क्योंकि जब भी इलेक्ट्रॉन लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी में जाता है तो एक सर्टन अमाउंट ऑफ एनर्जी उसको रिक्वायर्ड है, तो उसी एनर्जी का फोटोन वो एब्जॉर्ब करेगा और वापस जब वो ऊपर से नीचे आएगा तो उसी फोटोन को वापस से वो एमिट करेगा। तो क्योंकि एनर्जी का डिफरेंस फिक्स है हर बार, तो जो फोटोन निकलेगा हर बार वो सेम एनर्जी का होगा, है ना, या मल्टीपल जब ट्रांजिशंस होंगी तो उन्हीं पर्टिकुलर वेवलेंथ वाले फोटोन निकलेंगे, तो जो लाइंस आएँगी वो फिक्स वेवलेंथ की ही होंगी हर बार। तो इसलिए वो लाइन स्पेक्ट्रा को एक्सप्लेन कर पाने में मतलब, अ, सक्सेसफुल थे, ठीक है। अब ये जो आपका लाइंस हैं इनकी वेवलेंथ निकालने के लिए क्या फॉर्मूला यूज करते हैं हम, रिडबर्ग फॉर्मूला। तो that is one upon lambda is equal to R Z square, R क्या है Rydberg constant into Z square, one upon N one square minus one upon N two square. N one lower value है, एन टू आपकी हायर वैल्यू है, और रिडबर्ग कांस्टेंट की वैल्यू है one zero nine six seven seven पर मीटर, ठीक है। चलिए next one, limitation of Bohr model. देखिए बोहर मॉडल में भी क्या दिक्कत रही, it is unable to explain hydrogen atom spectrum observe using spectroscopic technique. तो नॉर्मल जो लाइन स्पेक्ट्रम था वो तो उन्होंने एक्सप्लेन कर दिया, बट उसमें आगे जो लाइंस थी वो फर्दर से स्प्लिट कर जाती थी under the effect of electric field and magnetic field, जिनको आप, अ, स्टार्क इफेक्ट और जीमैन इफेक्ट कहते हो, उनको एक्सप्लेन नहीं कर पाए कि ऐसा क्यों हो रहा है। दूसरी बात, आगे आने वाले समय आप पढ़ेंगे कि डिब्रॉय इक्वेशन आई, जिन्होंने बोला कि मैटर के पास भी डुअल नेचर है, जो जो इलेक्ट्रॉन है वो सिर्फ पार्टिकल नहीं है वो वेव भी है, पर इन्होंने वेव नेचर को कंसिडर नहीं किया, तो उसके अकॉर्डिंग भी ये मॉडल आपका इनकम्प्लीट हुआ। देन हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल आगे आता है, जो कहता है कि भैया आप साइमल्टेनियसली उसकी लोकेशन और उसके मोमेंटम को एक्यूरेसी के साथ मेजर नहीं कर सकते, पर ये भाई साहब तो कर रहे थे, इन्होंने वेलोसिटी का फॉर्मूला भी दिया, इन्होंने रेडियस का फॉर्मूला भी दिया, तो मतलब ये बोल रहे हैं कि हम मोमेंटम भी कैलकुलेट कर पा रहे हैं और हम उसकी पोजीशन को भी लोकेट कर पा रहे हैं। तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग भी ये कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, तो ये गलत हो गया उसके according. Then it was unable to explain the ability of atom to form molecules by chemical bond, कि भैया वो मॉलिक्यूल क्यों बनाते हैं, ठीक है, स्टेबिलिटी ऑफ एटम क्या है, राइट। और मोर देन वन इलेक्ट्रॉन्स वाले सिस्टम्स के लिए ये लाइन स्पेक्ट्रम को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे। अब डिफरेंट डिफरेंट लाइन स्पेक्ट्रा जो आए, देखिए लाइमन सीरीज, पहली बात नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस जब हम कैलकुलेट करते हैं तो नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस कैसे आती हैं इसको देख लेते हैं एक बार।
ठीक है, नंबर ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस आती हैं आपकी n into N minus one divide by two. जब भी आपका एन से वो ग्राउंड स्टेट या एन से वन में जाता है इलेक्ट्रॉन, तो number of totally spectral lines आती हैं। अब इनमें जब भी हायर लेवल से वन पे गिरता है उसको लाइमन कहते हैं, हायर से टू पे गिरता है उसको बाल्मर कहते हैं, थ्री पे गिरेगा हायर से तो पास्चन, फोर पे गिरेगा तो ब्रैकेट, फाइव पे गिरेगा तो पी फंड। ठीक है, तो इसीलिए एन वन अगर आपका वन है जिस पे गिर रहा है, वन है तो वो लाइमन है। लाइमन सीरीज की जो रेडिएशन है वो अल्ट्रावायलेट रीजन में आती है, बाल्मर की विजिबल है और उससे आगे की सारी की सारी इंफ्रारेड में आती हैं। ठीक है, अब कई बार बच्चों को डाउट होता है सर लैम्डा मैक्स और लैम्डा मिनिमम सब निकालते हैं सर, वो कैसे निकालना है? जैसे बोल दिया कि सर बाल्मर का लैम्डा मैक्स निकालो। ठीक है, देखिए एनर्जी क्या होता है बच्चे आपका, H C by lambda, right. तो energy is inversely proportional to lambda. हाँ सर, अगर बेटा लैम्डा मैक्स निकालना है तो एनर्जी क्या होनी चाहिए, मिनिमम। हाँ सर ठीक है, तो बेटा बाल्मर के लिए इलेक्ट्रॉन कहाँ पे गिरेगा, टू पे गिरेगा, है ना, किसी हायर लेवल से टू पे गिरेगा, तो मिनिमम एनर्जी गैप मेरे को चाहिए। टू पे गिरना है और मिनिमम एनर्जी गैप से गिरना है, तो कहाँ से गिरना चाहिए सर, थ्री से टू, क्योंकि फोर से गिरेगा तो और बड़ा हो जाएगा गैप, फाइव से गिरेगा तो और बड़ा हो जाएगा, तो मिनिमम गैप तो वही हुआ ना, जस्ट ऊपर वाले से गिराओ। तो जब भी वो लैम्डा मैक्स कहे तो समझ जाओ कि एनर्जी आपका डिफरेंस मिनिमम होना चाहिए। तो अगर पास्चन के लिए बोल दिया है तो मतलब थ्री पे गिरना है, हाँ तो फोर से थ्री पे गिराओ, मतलब जस्ट नेक्स्ट लेवल से। और सर लैम्डा मिनिमम हो, बेटा लैम्डा मिनिमम होगा तो एनर्जी डिफरेंस आपका मैक्सिमम हो जाएगा। मैक्सिमम कहाँ से गिर सकती है एनर्जी, सबसे बड़ा डिफरेंस क्या हो सकता है सर, इन्फिनिटी। हाँ तो इन्फिनिटी से उस लेवल पे, जैसे बाल्मर के लिए है तो इन्फिनिटी से टू, पास्चन के लिए तो इन्फिनिटी से थ्री। तो इस तरह से आप लैम्डा मिनिमम और लैम्डा मैक्सिमम निकाल सकते हो। ठीक है, next one, Bohr's formula for the hydrogen like species. अब देखिए बोहर ने रेडियस के लिए फॉर्मूला दिया, R is equal to N square A naught upon Z, और ए नॉट क्या होता है, Bohr radius, that is zero point five two nine angstrom. Then kinetic energy कितनी है, काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी का फॉर्मूला सेम है, साइन का डिफरेंस है, क्योंकि टोटल एनर्जी नेगेटिव होती है, काइनेटिक एनर्जी आपकी पॉजिटिव होती है। तो that is thirteen point six Z square upon N square electron volt per atom. और टोटल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, वो भी यही है, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt per atom. ध्यान रहे थर्टीन पॉइंट सिक्स वाला जो वैल्यू है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट यूनिट्स में है पर एटम के लिए, मतलब अगर आपको पर मोल के लिए कहा जाए तो उसको एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर लेना है। और यही टोटल एनर्जी अगर आप जूल में निकालना चाहते हैं तो इट इज टू पॉइंट वन एट, ठीक है, मतलब आप उसको two point one eight into ten raise to power minus eighteen से याद रखोगे तो वो बेटर रहेगा। यहाँ लिखा है twenty one point eight, two point one eight से क्या कि यहाँ वन एट है और यहाँ पावर में भी एटीन है, ठीक है, तो ये into Z square upon N square joule per atom ये रहेगा इसका। Then velocity, velocity is directly proportional to Z by N, ठीक है, और इसका फॉर्मूला है two point one eight into ten raise to power six Z upon N metre per second. तो मतलब एनर्जी में भी टू पॉइंट वन एट है और वेलोसिटी के फॉर्मूला में भी टू पॉइंट वन एट है। देन टोटल एनर्जी, या देखिए potential energy is twice of total energy. तो कभी-कभी क्वेश्चन में क्या होता है, वो पोटेंशियल एनर्जी पूछते हैं, तो ये जो फॉर्मूला से आप निकालेंगे ये टोटल एनर्जी होगी, इसको डबल करना पड़ेगा अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है, तो इस चीज़ का ध्यान हमेशा रखें। देन टाइम पीरियड के लिए, time period is directly proportional to N cube upon Z square. ठीक है, प्रोपोर्शनैलिटी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि time period is directly proportional to N cube upon Z square. तो ये सारे सारे फॉर्मुलाज इनको एक बार अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। Fine, next one, developments leading to quantum mechanical model of atom. देखिए क्वांटम मैकेनिकल मॉडल जो था उसके लिए सबसे पहले आपका आया dual nature of matter, de Broglie equation. De Broglie ने कहा, या डी ब्रॉगली इसको आप बोलते हैं, कि lambda is equal to H upon M V. जब भी कोई मैटर या मास वाला पार्टिकल किसी वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो वो उसके पास भी वेव कैरेक्टर होगा। तो सर ये जो बस जा रही है या बॉल आप फेंक रहे हो, कोई मूव कर रहा है, ये हमें पार्टिकल दिखते हैं, आदमी भाग रहा है हमें पार्टिकल दिखता है, वो हमें वेव नहीं दिखता वो। वाई? क्योंकि मास जब बहुत ज़्यादा होता है तो लैम्डा की वैल्यू बहुत कम हो जाती है, इसलिए वेव नेचर को आप ऑब्जर्व नहीं कर पाते, वेव कैरेक्टर बहुत ही बहुत छोटा हो जाता है, उसका निग्लिजिबल हो जाता है। तो ये जो वेव कैरेक्टर वाली चीज़ है ये माइक्रोस्कोपिक लेवल पे ज़्यादा अच्छे से ऑब्जर्व हो सकती है, जहाँ पर मास बहुत ही ज़्यादा कम होता है। तो lambda is equal H upon M V, ठीक है। एंड सिंस काइनेटिक एनर्जी को आप लिखते हैं P square upon two M, ठीक है, तो इसलिए लैम्डा को क्या आप लिख सकते हैं एच अपॉन पी, और पी को क्या लिख दूंगा मैं, पी कितना आ जाएगा root two M into kinetic energy. तो एक फॉर्मूला ये भी आपका बन गया। And kinetic energy is also equal to electric work done, that is charge into potential. तो लैम्डा को मैं H upon root two M Q into potential V, V is the voltage, ठीक है, ऐसे भी लिख सकता हूँ, ठीक है। Then next is quantum mechanical model of atom. देखिए, अच्छा सॉरी, एक चीज़ हम स्किप करके, that is Heisenberg uncertainty principle. तो एक तो ये हो गया था डेवलपमेंट लीडिंग टू, तो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल के लिए दो इंपॉर्टेंट, uh, हमारे डेवलपमेंट थी। One is de Broglie's dual nature of matter, कि मैटर के पास भी डुअल नेचर है, वो भी वेव और पार्टिकल की तरह बिहेव कर सकता है। And second was Heisenberg uncertainty principle, कि delta X into delta P should be greater than equal to H upon four pi. And एक और था delta E into delta T. बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता होता कि ये भी है। तो delta X into delta P तो बच्चों को पता होता है कि sir uncertainty in position into uncertainty in momentum is greater than equal to H upon four pi. पर बेटा uncertainty in energy into uncertainty in time is greater than equal to H upon four pi, ऐसा भी होता है, ठीक है। Then quantum mechanical model of atom. देखिए क्वांटम मैकेनिकल मॉडल में क्या था, सिंपली उन्होंने कहा कि E psi is equal to H psi. किन्होंने? श्रोडिंगर ने। श्रोडिंगर ने एक इक्वेशन दी, ठीक है। उन्होंने बोला कि यार हम साई डिफाइन करते हैं वेव फंक्शन, कि अगर इलेक्ट्रॉनिक वेव है, ठीक है, तो वेव है तो जैसे नॉर्मली आपकी, अ, पानी में पत्थर फेंकोगे तो एक वेव बनती है, रिपल बनते हैं, उसको आप एक इक्वेशन से एक्सप्रेस कर सकते हो, है ना। प्रेशर जो है वो वेव की तरह ट्रेवल करता है, है ना, तो प्रेशर वेव्स को भी आप डिफाइन कर सकते हो इक्वेशन के थ्रू। तो बोलता है अगर इलेक्ट्रॉनिक पार्टिकल है तो उसको तो आप वेव इक्वेशन के थ्रू एक्सप्लेन कर पाओगे ना, एक्सप्रेस कर पाओगे, यस। तो इलेक्ट्रॉन की जो वेव है उसका मैथमेटिकल इक्वेशन जो है that is wave function psi, ठीक है, यस। तो जब श्रोडिंगर इक्वेशन है, ये जो आपकी श्रोडिंगर इक्वेशन है, इसको हम सॉल्व करते हैं तो इसके कुछ सॉल्यूशन आते हैं। उन सॉल्यूशन में से सारे के सारे सॉल्यूशन एक्सेप्टेबल नहीं होते, कुछ इनवैलिड भी होते हैं। तो जो एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन निकलते हैं उन सॉल्यूशंस को वेव फंक्शन कहा जाता है, क्योंकि जब श्रोडिंगर इक्वेशन सॉल्व करोगे तो किसी सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए ही करोगे, ओके। जैसे कोई हाइड्रोजन एटम या हाइड्रोजन लाइक एटम आपने ले लिया, तो उसके लिए जब आप उसमें सिंगल इलेक्ट्रॉन है, तो जब उसने सॉल्व किया श्रोडिंगर इक्वेशन को हाइड्रोजन के लिए, देन उसके कुछ सॉल्यूशंस आए। जो एक्सेप्टेबल सॉल्यूशंस थे वो सारे के सारे क्या थे, वो आपके वेव फंक्शन थे, और हर वेव फंक्शन के साथ एक एनर्जी लेवल एसोसिएटेड होता है। तो मतलब अगर मेरे पास पाँच सॉल्यूशन आ रहे हैं तो उसका मतलब उसके साथ पाँच एसोसिएटेड एनर्जी लेवल्स हैं, इन्हीं पाँच एनर्जी लेवल में इलेक्ट्रॉन रहेगा और किसी में नहीं। तो यहाँ से भी कंफर्म हो गया कि सर एनर्जी लेवल क्वांटाइज है, इलेक्ट्रॉन अपनी मर्जी से किसी भी रैंडम एनर्जी में जाके नहीं रह सकता, कुछ फिक्स एनर्जी लेवल्स है उन्हीं में वो रहेगा, ठीक है। तो वो जो वेव फंक्शन है उसी को ऑर्बिटल कहा जाता है, क्योंकि ये जो सॉल्यूशन थे श्रोडिंगर इक्वेशन के यही वेव फंक्शन थे, इन्हीं को आप ऑर्बिटल कहते हैं। और हर एक वेव फंक्शन या ऑर्बिटल को तीन क्वांटम नंबर डिफाइन करते हैं, एन, एल और एम, प्रिंसिपल, एजीमुथल और एंगुलर क्वांटम नंबर। ये तीनों डिफाइन करते हैं साई की वैल्यू को या किसी पर्टिकुलर वेव फंक्शन को। तो ये क्वेश्चन को याद कर लीजिए, बड़ी इंपॉर्टेंट है ये, राइट। साई का कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं होता, साई जस्ट वेव फंक्शन, इसका कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है, पर psi square that is probability density, मतलब एक यूनिट वॉल्यूम में, एक स्मॉल वॉल्यूम में इलेक्ट्रॉन को ढूँढने की क्या प्रोबेबिलिटी है, that is your psi square, ठीक है। तो psi square is not probability, it is probability density. जब आप साई स्क्वायर को डी एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका मतलब हुआ इस डी एक्स लेंथ में इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी। जब आप साई स्क्वायर को किसी एरिया से मल्टीप्लाई करेंगे तो उस एरिया में इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी आपको मिल जाएगी, और जब साई स्क्वायर को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करेंगे तो उस वॉल्यूम में इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी आपको मिलेगी। तो मतलब psi square is probability density. Probability density को आपको या तो लेंथ या एरिया या वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ताकि आप प्रोबेबिलिटी निकाल सकें, ठीक है। तो ये डिफरेंस क्लियर हो गया। साई की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव जीरो हो सकती है, पर साई स्क्वायर आपका कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। हाँ, जीरो हो सकता है। तो जहाँ पर वो जीरो है मतलब वहाँ पर आपकी प्रोबेबिलिटी डेंसिटी जीरो होगी, मतलब वो आपका पॉइंट क्या है, नोड, वहाँ पर इलेक्ट्रॉन आपको कभी भी नहीं मिलेगा, राइट। तो ऑर्बिटल बेसिकली क्या हुआ, श्रोडिंगर इक्वेशन के सोल्यूशन, ठीक है। और इन अदर वर्ड्स हम ये बोलते हैं कि orbital is a space around the nucleus जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, ठीक है। क्योंकि ऑर्बिटल क्या है, वो एनर्जी लेवल जहाँ इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो मतलब जो एनर्जी लेवल में इलेक्ट्रॉन, मतलब मान लीजिए मेरे पास ये पाँच एनर्जी लेवल्स हैं, इन्हीं में इलेक्ट्रॉन रह सकता है, तो मतलब अगर मैं इन्हीं में ढूंढूं तभी इलेक्ट्रॉन मिलना चाहिए ना, और कहीं तो मिलेगा नहीं, इन्हीं पाँच में मिल सकता है किसी एक पे। तो मतलब इन पाँच में अगर मैं ढूंढूँगा तो उसके मिलने की इन मतलब इन पाँच में से किसी एक में ढूंढूँगा तो इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा रहेगी, ठीक है। तो इसीलिए ऑर्बिटल को आप ऐसे भी बोलते हो, it is a space around the nucleus where the probability of finding the electron is very high. अब हमारे पास आते हैं फिर क्वांटम नंबर, ठीक है। तो क्वांटम नंबर हमारे पास चार आते हैं, है ना, principal, azimuthal, orbital and spin. Spin सबसे लास्ट में आया। जो आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है वो शेल को डिफाइन करता है, है ना, वन टू थ्री फोर, मतलब first shell, second shell, third shell, fourth shell, जिनको के एल एम एन से भी एक्सप्रेस करते हो। के मतलब first shell, L second, M third, N fourth, ठीक है। तो इसलिए वहाँ से शेल आती है हमारे पास। शेल के अंदर सब शेल्स होती हैं, जैसे S sub shell, P sub shell, D sub shell, F sub shell, right. और ऑर्बिट क्या था? ऑर्बिट वो था जो र-, बोहर ने डिफाइन किया था, टू डायमेंशनल पाथ, है ना, टू डायमेंशनल सर्कुलर पाथ। पर ऑर्बिटल क्या? Orbital is a three D space. Now degenerate and non degenerate orbitals. Degenerate जो सेम एनर्जी लेवल पे हैं, ठीक है, जिनकी एनर्जी सेम है वो डीजनरेट ऑर्बिटल्स हैं, और जिनकी एनर्जी सेम नहीं है वो नॉन डीजनरेट हैं, ठीक है। Then rules related to filling of electrons in the orbitals. Aufbau principle, Aufbau बोलते हैं कि भैया सबसे पहले सबसे लोअर एनर्जी वाला भरा जाएगा, उसके बाद उसके हायर एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स की फिलिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। और एनर्जी किस पे डिपेंड करती है? सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम। ध्यान से सुनना, सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम की एनर्जी सिर्फ एन पे डिपेंड करेगी। मतलब, मतलब थ्री एस और थ्री पी और थ्री डी की एनर्जी सेम होगी, एन तीनों का थ्री है। सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम की बात कर रहा हूं मैं, पर अगर आप मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम की बात करते हैं तब एनर्जी एन प्लस एल पे डिपेंड करती है, मतलब प्रिंसिपल और एजीमुथल दोनों क्वांटम नंबर को ऐड करके जो आएगा उस पर डिपेंड करेगी, ठीक है। तो orbitals are filled up according to the increase in their energy. The order of increasing energy level can be calculated by N plus L rule. तो ये एन प्लस एल रूल सिर्फ मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम के लिए था, सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम की एनर्जी सिर्फ प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पे डिपेंड कर रही थी। और ये आपको पता ही है वन एस की एनर्जी सबसे कम होती है, ठीक है, वन एस के बाद टू एस आता है, फिर टू पी आता है, फिर थ्री एस, फिर थ्री पी, फिर फोर एस, फिर थ्री डी, ठीक है, then four P, five S, right. एक सेकेंड, आई जस्ट मैं गायब हो जाता हूँ। तो ये एनर्जी ऑर्डर को आप एक बार देख सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं, मेरे हिसाब से तो हर बच्चे को पता है। Then Hund's rule of maximum multiplicity. Hund's rule कहता है जी कि भैया जैसे पी के तीन ऑर्बिटल हैं, ये तीनों सेम एनर्जी पे हैं, तो पहले सबको सिंगल सिंगल भरो, सारे के सारे सेम एनर्जी के जो ऑर्बिटल हैं जब वो सिंगल सिंगल भर जाएँगे उसके बाद ही पेयरिंग शुरू करेंगे। This is Hund's rule of maximum multiplicity. Pauli's exclusion principle simply ये कहता है कि भैया क्योंकि स्पिन के आपके पास दो ही वैल्यूज हैं, प्लस हाफ और माइनस हाफ, इसलिए एक ऑर्बिटल में दो ही इलेक्ट्रॉन रखे जा सकते हैं। तो ये जो फंडा था ना कि एक ऑर्बिटल में दो ही इलेक्ट्रॉन आते हैं, ये किसकी वजह से था? ये पॉलीज प्रिंसिपल की वजह से था। अगर सर स्पिन की तीन वैल्यू पॉसिबल होती तो, तो फिर एक ऑर्बिटल में आप तीन इलेक्ट्रॉन रख सकते थे, ठीक है। तो एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आएँगे, it is a consequence of number of spin values. Then period wise exceptional electronic configuration, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है हर पीरियड में। देखिए पीरियड 4 में क्रोमियम है आपका, क्रोमियम आपका एक्सपेक्ट हम करते थे कि sir four S two three D four होना चाहिए, पर वो actually four S one three D five था। क्यों? क्योंकि हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा स्टेबल होती है और फुली फील्ड भी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होती हैं। देन कॉपर, कॉपर वैसे four S two three D nine होना चाहिए था, पर ये four S one three D ten हो गया है ना, क्योंकि फुली फील्ड स्टेबिलिटी इसको मिलती है। तो ये क्रोमियम आ गया, एक आपके पास कॉपर आ गया। देन पीरियड 5 में आपके पास ये सारे के सारे हैं, इनको एक बार आप याद कर लीजिए इसको पॉज करके, बिकॉज अभी मैं एक्सप्लेन करने लगूंगा तो कोई लॉजिक बनता नहीं उसका, बिकॉज आपको ये याद ही करने पड़ेंगे। इनके पीछे सारे सारे जो रीज़न है दैट इज़ कि हाफ फील्ड और फुल्ली फील्ड जो सबशेल्स होती हैं उनको एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी मिलती है, ठीक है। तो you can just pause the video here and just note down all these exceptional configurations. Then next one quantum number. तो क्वांटम नंबर देखिए प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, ये साइज और एनर्जी को डिफाइन करता है। एन की वैल्यू बढ़ेगी तो साइज बढ़ेगा और साथ में एनर्जी भी बढ़ेगी, ठीक है। के एल एम एन आप डिफाइन कर सकते हो। और एक एनथ शेल में एन स्क्वायर ऑर्बिटल होते हैं और टू एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। देन एजीमुथल क्वांटम नंबर क्या करता है, ये शेप ऑफ सब शेल डिफाइन करता है। जैसे एस के लिए स्फेरिकल है, पी के लिए डम्बल है, डी के लिए डबल डम्बल है, ठीक है। तो ये शेप ऑफ सब शेल डिफाइन करता है, ठीक है। और जब एल आपका 0 है तो एस है, 1 है तो पी है, 2 है तो डी है, 3 है तो एफ है, right. Then magnetic quantum number ये क्या डिफाइन करता है, ये बताता है कि वो जो ऑर्बिटल होगा वो स्पेस में कितनी ओरिएंटेशन ले सकता है। जैसे पी के लिए 3 वैल्यू है, माइनस वन, जीरो और प्लस वन। तो 3 वैल्यूज का मतलब कि पी स्पेस में 3 ओरिएंटेशन में रहेगा, मतलब जो डम्बल जो है वो एक्स में भी हो सकता है, वाई में भी हो सकता है और जेड में हो सकता है। तो P X, P Y, P Z आपके 3 ऑर्बिटल आते हैं। तो ये नंबर ऑफ स्पेस में ओरिएंटेशन को डिफाइन करता है। Then spin quantum number, spin quantum number आपका क्वांटम थ्योरी से नहीं आया, बाद में एक्सपेरिमेंटल डेटा से आया था, ठीक है। इसीलिए इसको हम पहले 3 क्वांटम नंबर के साथ नॉर्मली नहीं पढ़ते थे। जब आप श्रोडिंगर इक्वेशन पढ़ोगे तो वो सिर्फ 3 क्वांटम नंबर की बात करते हैं। तो स्पिन क्वांटम नंबर क्या है, इट्स अ इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी। जैसे मास, किसी भी मैटर पार्टिकल में मास तो होगा और मास है तो चार्ज भी होगा। जैसे मास और चार्ज इंट्रिंसिक प्रॉपर्टीज हैं, वैसे स्पिन भी एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। <coughs> सॉरी, तो ऐसा मत सोचना कि स्पिन इज लाइक वो गोल गोल घूम रहा है, <clears throat> क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। No, spin is a quantum mechanical state, ठीक है। इसका गोल गोल घूमने से कोई रिलेशन नहीं है, it's a quantum mechanical state, it's a intrinsic property. Then radial node, देखिए नोड आपको पता है जहां पर इलेक्ट्रॉन के मिलने की संभावना बिल्कुल जीरो हो जाती है। तो <clears throat> दो नोड होते हैं, radial and angular. Radial nodes कितने होते हैं, N minus L minus one, और एंगुलर नोड्स कितने होते हैं, एल, और टोटल नोड हो गए एन माइनस वन, ठीक है, ये एल लिखा हुआ, दिस इज एन माइनस वन, ठीक है, right. Radial node, spherical node भी उनको कहते हैं। एंगुलर नोड किसी एक पर्टिकुलर साइड में होंगे आपको, रेडियल नोड स्फेरिकली सिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है। देन अब देखिए ये आपके पास ग्राफ आ गया, ये आपका साई वर्सेस रेडियस, यह साई वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ है ये वाला, और ये आपका साई स्क्वायर वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ है। <clears throat> ऑलवेज रिमेंबर बच्चों, जो एस के ग्राफ होते हैं वो हमेशा साई के और साई स्क्वायर का ग्राफ होगा, एस का वो हमेशा ऊपर से नीचे आएगा, और पी का ग्राफ और डी का ग्राफ हमेशा नीचे से स्टार्ट होगा, ठीक है, क्योंकि एस में क्या होता है, स्फेरिकल होता है और यहाँ पर डेंसिटी इसकी बहुत हाई होती है न्यूक्लियस के आसपास, इसीलिए ये हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से लो की तरफ जाता है, ठीक है। पी क्या है, डम्बल है, वो ऐसे शुरू हो रहा है, मतलब इस एरिया में तो जीरो है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, धीरे धीरे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बिल्ड हो रही है तो यहाँ पर भी कम है, फिर धीरे धीरे बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है, इसलिए पी का ग्राफ हमेशा जीरो से स्टार्ट होगा फिर बढ़ेगा, और डी का भी जीरो से स्टार्ट होगा, पर पी का एकदम से बढ़ जाता है, डी का देखो थोड़ा सा ग्रेजुअली बढ़ता है, तो ये इनकी शेप में डिफरेंस है, ठीक है। एस का ग्राफ हमेशा ऊपर से शुरू होगा। अब देखो अगर एस का ग्राफ शुरू होके एक बार जीरो को टच कर रहा है और नेगेटिव में जा रहा है, ये नेगेटिव में जा रहा है तो ये साई का ग्राफ हो सकता है, साई स्क्वायर नहीं हो सकता, साई स्क्वायर कभी नेगेटिव नहीं होता, ठीक है। तो ये अगर आपका नेगेटिव में जा रहा है मतलब ये साई का ग्राफ है, राइट, और जितनी बार नेगेटिव ये जीरो को टच कर रहा है उतना उसमें रेडियल नोड है, तो वन रेडियल नोड का मतलब वो टू एस है, ठीक है। थ्री एस में देखो ये दो बार जीरो को टच कर रहा है तो ये टू रेडियल नोड्स यहाँ पे आए। अब क्योंकि इसका जब साई स्क्वायर करेंगे तो साई स्क्वायर में क्या हो जाएगा, साई स्क्वायर में ग्राफ आपका ऐसे, अच्छा एक सेकेंड, ओह अच्छा ये साई स्क्वायर का नहीं था, ये this is radial probability distribution, अच्छा हाँ ये आपका four pi r square into psi square, इसका ग्राफ है, ये रेडियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का ग्राफ है ये, ठीक है, this is radial probability distribution. हाँ तो सर साई स्क्वायर का ग्राफ कैसे निकालेंगे, अच्छा चलो इसको छोड़ो, डिस्ट्रीब्यूशन को भी छोड़ो, ठीक है। साई का ग्राफ आपने देख लिया ये वाले, ठीक है। अब ये वाले अगर आपके साई के ग्राफ हैं लेफ्ट वाले, तो इसका अगर आपको साई स्क्वायर करना है तो क्या करना पड़ेगा, ये जो ग्राफ था ना इसको बस आपको पॉजिटिव में ले आना सारा का सारा, जहाँ से नेगेटिव में जा रहा है ना ये, यहाँ से ऐसे इसको पॉजिटिव में ले आइए, ये था इसको ऐसे ले आइए ऐसे, ठीक है, क्योंकि आपका साई स्क्वायर कभी नेगेटिव हो नहीं सकता। ये वाला ग्राफ है तो ये ऐसा आ जाएगा लाइक दिस, ठीक है, तो ये होगा साई स्क्वायर, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी हो जाएगा। ये क्या है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, देखिए प्रोबेबिलिटी डेंसिटी का मतलब हुआ आर डिस्टेंस पे एक यूनिट वॉल्यूम में इलेक्ट्रॉन के मिलने की क्या प्रोबेबिलिटी है। What is probability distribution? R distance पे अगर एक शेल बना दी जाए डी आर थिकनेस की, उस शेल में इलेक्ट्रॉन के मिलने की क्या प्रोबेबिलिटी है, दैट इज प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। तो उसका जो डी आर थिकनेस का जो आपका शेल आता है उसका वॉल्यूम कितना होता है, four pi r square d r, ठीक है। तो ये होगा basically four pi r square d r into psi square, ठीक है। This is radial probability distribution. ये ग्राफ हमेशा जीरो से शुरू होते हैं, ओके। तो वन एस में आपका एक भी बार जीरो को टच नहीं कर रहा है, टू एस में एक बार जीरो को टच किया, ठीक है, तो देखो टू एस में देखो दो आपकी क्या आ रही हैं, दो आपकी पहाड़ियाँ आ रही हैं, ये दो पीक्स आ रही हैं। वन एस में एक पीक है, टू एस में दो हैं, टू पी में कितनी है, टू पी में एक है। क्यों? तो आप बोल सकते हो कि नंबर ऑफ पीक्स कितनी होंगी, एन माइनस एल, क्योंकि टू पी के लिए two minus one one, three S के लिए देखो थ्री माइनस जीरो मतलब एक दो तीन, तीन पहाड़ियाँ हैं। थ्री पी के लिए कितनी है, three minus one that is two, दो पहाड़ियाँ हैं। थ्री डी के लिए कितना है, three minus two that is one, one पहाड़ी है। तो उतनी पीक्स आप डिफाइन कर सकते हैं। तो that is all about atomic structure. I think, I hope कि आप रिवाइज करने में आपको हेल्प मिली होगी। अगर अच्छा लगा शेयर करिए, let me know in the comment section what are your views, what are your feedback, and चलिए पढ़ते रहिए। All the best. Download the Canvas Classes app for amazing courses. Thank you, bye.